Bholaa Movie में Item Song है या नहीं, और आज जीने की तमन्ना है जो सॉन्ग है वो कब आएगा, बहुत से लोग मुझे पूछ रहे थे। तो दोस्तों देखो, Bholaa Movie का कुछ ना कुछ अपडेट तो रोज़ Ajay Devgn दे ही रहे हैं, अगले एक वीक में आ सकता है कुछ ना कुछ अपडेट। और कुछ लोग बोल रहे हैं भाई Bholaa जैसी मूवी में Item Song कैसे हो सकता है, तो भाई ऐसा नहीं है कि वो मूवी भगवान के नाम पर है तो वो सिर्फ उसमें कोई धार्मिक ही सब कुछ होगा। It's a movie, और वो मूवी में Item Song क्यों नहीं होगा, वो ऐसा क्या है उसमें कि I mean Item Song नहीं होना चाहिए। क्योंकि अगर Ajay Devgn की वो लव स्टोरी अगर आप देखते हो या फिर उसके लाइफ में या फिर कोई विलन जब आएगा, तो ऐसा सुना है मैंने कि वो विलन होगा और सामने वो आ, क्या नाम है यार, लक्ष्मी राय जो है, Raai Laxmi, वो एक्ट्रेस है, वो आ, जूली टू में थी वो बॉलीवुड की मूवी में, लेकिन बाकी तो वो साउथ से ही है, साउथ एक्ट्रेस। साउथ मूवीज़ में उसने काम किया है, सिंड्रेला वगैरह कुछ मूवीज़ थी उसमें, रिसेंट नाम बोल रहा हूँ मैं, मुझे बाकी की मूवीज़ उसका पता नहीं है ज़्यादा, तो उसमें उसका भी सॉन्ग है। तो ये जो दो सॉन्ग है दोस्तों देखो प्रोबेबली अब देखो आज है ट्वेंटी फोर फेब्रुआरी और थर्टी मार्च को आने वाली है मूवी, तो ट्रेलर और जो एक दो सॉन्ग्स बचे हैं बड़े, आ, मैं एक्सपेक्ट तो कर रहा था कि भोलेनाथ जी का एक बड़ा महादेव का सॉन्ग एक्सपेक्ट कर रहा हूँ मैं उस मूवी से, देखते हैं कितने आएंगे कितने नहीं। ट्रेलर का तो मैंने आपको पहले ही अपडेट दे दिया है कि कब आ सकता है, और ये सॉन्ग्स आएंगे दोस्तों, मुझे तो लगता है दो तीन दिन में अनाउंसमेंट हो भी जाएगी कोई सॉन्ग की, और जितने भी सॉन्ग्स है हमें अगले पंद्रह दिन में सब कुछ अपडेट्स मिल जाएगी Bholaa की, मतलब विथ सॉन्ग्स भी आ जाएंगे शायद और ट्रेलर भी आ जाएगा, क्योंकि मूवी से पहले पंद्रह दिन, ये अगर पकड़ के चलो कि तीस तारीख को आने वाली मूवी, मतलब अभी तीस पैंतीस दिन, तीस पैंतीस भी क्यों, ये तो अट्ठाईस दिनों का ही महीना है ना, हम एक महीना पकड़ लेते मूवी को, पंद्रह दिन में जितने भी सॉन्ग्स और जितने भी ट्रेलर वगैरह बाकी है वो क्लियर हो जाएगा, मतलब सारा, क्योंकि पंद्रह दिन जब मूवी रिलीज़ होने वाली होगी मतलब तीस तारीख को, पंद्रह मार्च तक सब कुछ हमें क्लियर हो जाएगा, ट्रेलर भी आ जाएगा तब तक, और ये जो दो तीन सॉन्ग्स बचे हैं उनका भी इंट्रोडक्शन, टीज़र वगैरह सब कुछ आएगा, तो सब कुछ रिवील हो जाएगा। थोड़ा सा धीरज रखो, Ajay Devgn फैंस को यही कहूँगा। शेयर करो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेना। Thank you.